सबसे पहले बात करते हैं दो अंको की कोई संख्या तथा इसके इकाई और दाई के अंको को बदलने पर जो संख्या प्राप्त होती है उसका योग 99 है तो इकाई वे दाई के अंको का योग ज्याद कीजिए इसको पहले हम करेंगे लंबे तरीके से जो जर्नल होता है दोसरी तरफ करेंगे ट्रेक के साथ तो मानते हैं इकाई का अंक है इकाई का अंक आप X मान लो या Y मान लो जो मर्जी है X दाई का मानते हैं दाई का है इसलिए इसको 10 गुणा में करेंगे दाई का इसलिए गुणा में Y तो संख्या क्या होगी 10 Y प्लस X तो इस संख्या को उल्टा करने पर मतलब की इकाई का अंक दाई का करने पर और दाई का अंक इकाई का करने पर तो फिर क्या होगी नई संख्या बनी जो नई 10 X प्लस Y अब इन दोनों का जोड़ दे रख्या है कितना 99 दे रख्या है तो इनका जोड़ 10 Y प्लस X प्लस 10 X प्लस Y बराबर है 99 तो 10 Y और 1 Y ये 11 Y प्लस में 10 X प्लस 1 X 11 X बराबर है 99 तो 11 common है 11 12 आगया Y प्लस X बराबर है 99 प्लस Y प्लस Y बराबर है 99 प्लस 11 बराबर है 9 तो इन दोनों एकाई और दाई के जो अंक थे इनका जोड़ है 9 तो हम इसको समझने के लिए बना भी सकते हैं 9 है तो इसका अनलब एक तो 4 है एक पांच ये हो सकते हैं या फिर दुसरा क्या हो सकते हैं तीन और श्य हो सकते हैं दो और साथ हो सकते हैं एक और आट हो सकते हैं अब इसको उल्टा करके देखेंगे जैसे 45 मान लेते हैं 45 का उल्टा चमन तो इनका जोड़ कितना हो गया है नानों है तो ये क्या है ये संख्या ये थी ये भी अमिन का उल्टा जोड़के देखेंगे अकर ये नानों बनते हैं तो ये होता है ट्रे क्या है ? जब इकाई और दाई की संख्या को जोड़ते हैं तो फिर हम सीता ही x पलस y लिखके बरापर है जिस संख्या के जोड़के बरापर दे रखा है उसको शीता ही ग्यारा से बाव देते हैं शीता ही ऐसे ही यह दूसरा स्वाल है इसमें क्या है दो अंकों की कोई संख्या शीतरे का है इसके इकाई वदाई के अंक बदलने पर प्राफ संख्या का अंतरतरे सठ है इसने यह बता दिया जैसे की कोई संख्या थी वो मानले अमने 10 y प्लस x ये कोई संख्या थी एकाई और दाइकेंग बदल दिये 10 x प्लस y तो इन में से गटाने पर इन कांतर है वो कितना दे दिया है वो दे दिया है 63 इन कांतर 63 है तो 10 y था 1 y ये है और अमने इनको गटाना है गटाएंगी 10 में से गया 9 y 10 में से गया 9 x बराबर है ये आएगा माइनस क्योंकि अमने इसको गटाना है बराबर है 63 9 बाहर y माइनस x बराबर है 63 9 इस तरफ आके बागो गया है तो 9 से 63 एक्स y माइनस x या x माइनस y मतलब इनका अंतर है बराबर है 7 आगया 7 इनका अंतर है 7 तो अंतर करेंगे तो गटाएंगे एक मतलब कि उस संख्या के अंतर को जैसे 63 था उसको 10 में से गटा के 9 से बाग देते हैं तो x माइनस y बराबर है 9 इनका अंतर आ जाएगा और जब इनका जोड बुचता है तो जब हमने 10 प्लस 1 किया था 11 से बाग देते हैं यह हमने याद रखना है आज की वीडियो में इतना ही